बांग्लादेश की हिंसा पर क्या है भारत का रुख? अब दोनों देशों के रिश्तों पर कितना पड़ेगा असर? बांग्लादेश में आरक्षण के मुद्दे पर शुरू हुआ बवाल, तख्ता पलट तक पहुंच गया है। भारत के लिए रणनीतिक रूप से महत्वपूर्ण इस पड़ोसी देश की प्रधानमंत्री शेख हसीना को भारत आकर शरण लेनी पड़ी है। वहीं बांग्लादेश में बवाल चरम पर है, मंदिरों पर हमले हो रहे हैं। इन सबको देखते हुए भारत सरकार भी लगातार नजर बनाए हुए है। प्रधानमंत्री Narendra modi बांग्लादेश के हालात और सुरक्षा की समीक्षा के लिए बैठक कर चुके हैं। इन सब के बीच आइए जानते हैं और कोशिश करते हैं कि कैसे भारत और बांग्लादेश के संबंध कैसे पड़ी थी इसकी नींव और दोनों देश एक दूसरे से क्या खरीदते हैं और बेचते हैं। भारत के चलते बांग्लादेश अस्तित्व में आया है। जी हाँ, भारत बांग्लादेश ऐतिहासिक संबंधों की बात करें तो इसकी नींव साल 1971 में बांग्लादेश मुक्ति संग्राम के साथ ही पड़ गई थी। पाकिस्तान के अत्याचारों से त्रस्त पूर्वी पाकिस्तान यानी कि अब बांग्लादेश की बांग्ला भाषी जनता को राहत दिलाने में भारत की महत्वपूर्ण भूमिका रही। हम यहाँ तक कह सकते हैं कि भारत हस्तक्षेप नहीं करता तो शायद आज बांग्लादेश का अस्तित्व भी नहीं होता। इतना करने के बावजूद बांग्लादेश पर सैन्य शासन आते ही भारत के एहसान भुलाकर सीमा विवाद, विद्रोह और पानी के बंटवारे को लेकर बांग्लादेशी शासकों ने आंखें तरेरनी शुरू कर दी। हालांकि साल उन्नीस सौ छियानवे में शेख हसीना की सरकार बनी तो दोनों देशों के बीच पानी के बंटवारे को लेकर एक समझौता किया गया। इससे दोनों देशों के संबंधों में फिर से सुधार आना शुरू हुआ। भूमि और पानी को लेकर हो चुका है समझौता, इसको लेकर काफी विवाद भी हुआ था। वैसे भी भारत की नीति है कि पड़ोसी पहले। अपनी इस नीति पर चलते हुए भारत ने साल 2010 के बाद से बांग्लादेश को 7 बिलियन अमेरिकी डॉलर से अधिक की सहायता कर्ज के रूप में प्रदान की है। दोनों देशों ने साल 2015 में भूमि सीमा समझौते के साथ ही पानी के बंटवारे और समुद्री सीमा विवाद को भी हल करने में सफलता हासिल की। इसी बीच आपको बता दें कि रेल और समुद्री परिवहन में अहम साझेदारी है इन दोनों देशों की, यानी कि भारत और बांग्लादेश के बीच रेल सेवा तो जारी ही है। इनके संबंधों में साल 2023 में शुरू अखौरा अगरतला रेल लिंक परियोजना से और गर्मी आई थी। रेल लिंक परियोजना बांग्लादेश से भारत के पूर्वोत्तर को त्रिपुरा के जरिए जोड़ता है। इस लिंक के जरिए भारत अब बांग्लादेश में चटगांव और मोंगला बंदरगाहों का तक आसानी से पहुंच सकता है। दक्षिण एशिया में भारत का सबसे बड़ा व्यापार और साझेदारी है। भारत और बांग्लादेश लगातार ऊर्जा, व्यापार, आधारभूत अवसंरचना, कनेक्टिविटी और रक्षा के क्षेत्र में भी सहयोग करते रहे हैं। पिछले दशक में भारत बांग्लादेश के बीच द्विपक्षीय व्यापार में बढ़ोतरी हुई है। इसके साथ ही दक्षिण एशिया में बांग्लादेश भारत का सबसे बड़ा व्यापार भागीदारी बन गया है। इसी बीच वहीं आपको बता दें कि बांग्लादेश का कुछ ऐसी भी चीजें हैं जो कि वो भारत को देने के बाद उनसे वापस मांग रहा है। वो है बांग्लादेश ऊर्जा क्षेत्र में भारत का सबसे बड़े साझेदारी है और यहाँ से लगभग 2000 मेगावाट बिजली आयात करता है। इसके अलावा भारत से बांग्लादेश को एक्सपोर्ट किए जाने वाले सामानों की सूची में कॉटन और कॉटन वेस्ट का प्रमुख स्थान है। 2021-22 में एक करोड़ डॉलर से ज्यादा के कॉटन और कॉटन वेस्ट का एक्सपोर्ट हुआ था। इसी साल भारत ने बांग्लादेश को 119 डॉलर से ज्यादा का गेहूं निर्यात किया था। साल 2021 और 22 में भारत के इकसठ करोड़ डॉलर से ज्यादा का चावल और पैंसठ करोड़ डॉलर से ज्यादा की चीनी, तिरालीस करोड़ डॉलर से ज्यादा के दूसरे अनाजों का निर्यात किया गया था। वहीं आपको बता दें कि दोनों देशों के रिश्तों पर इस पूरे हिंसा से क्या असर पड़ेगा, ये सबसे अहम सवाल है, तो ये मैं भी आपको बता देती हूँ। भारत ने बांग्लादेश में तख्ता पलट के बाद फिलहाल आवागमन से जुड़ी सभी सेवाएं रोक दी हैं। इसका सीधा असर व्यापार पर पड़ेगा। पिछले कुछ सालों से दोनों देशों के बीच तीस्ता सिंचाई प्रोजेक्ट के लिए बातचीत चल रही है। पीएम मोदी और शेख हसीना के बीच प्रोजेक्ट को लेकर चर्चा भी हुई थी। चीन की इस प्रोजेक्ट पर बुरी नजर है। पीएम शेख हसीना देश तो छोड़ चुकी हैं, लेकिन फोरम फॉर ग्लोबल स्टडीज के मुखिया डॉक्टर संदीप त्रिपाठी का मानना है कि भारत के लिए यह कठिन समय है। शेख हसीना युग के समापन के बाद बांग्लादेश में वह सब कुछ होगा जो चीन पाकिस्तान चाहेंगे। आर्थिक विकास से जुड़े प्रोजेक्ट, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट हो या रेल प्रोजेक्ट या विकास की अन्य योजनाएं, भारत का अब वह प्रभाव नहीं रहेगा। भारत को चौकन्ना रहना होगा, बिजनेस की दृष्टि से, राजनीतिक दृष्टि से और सामरिक दृष्टि से भी।